उत्तर और दक्षिण की दिशा में ना सोएँ, क्योंकि वो बदलाव आपके लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं। अपने टखने के ठीक ऊपर तक। अपने पैरों को अंदर रखें और इसे ढक लें। और 30-40 मिनट ऐसे ही बैठें। अगर आप ऐसा करते हैं तो जो लोग एलर्जिक हैं, वो ठीक हो जाएँगे।
क्या चुंबक से इलाज हो सकता है और क्या चुंबक पहनने से स्वास्थ्य और आध्यात्मिकता में सहायता मिलती है?
अगर आपको इसकी जानकारी नहीं है तो हम एक चुंबक पर जी रहे हैं। धरती एक चुंबक है, क्या आप जानते हैं? <laughs> इसका एक उत्तरी और एक दक्षिण ध्रुव या पोल है, और हम एक चुंबक पर जी रहे हैं। पर कोई लोग आपको एक छोटा चुंबक बेच रहे हैं, जिसे आप अपनी कलाई पर पहन सकते हैं, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। मैं कह रहा हूँ, जब आप इस चुंबक पर रहते हैं तो आपको दूसरे की क्या ज़रूरत है? ये काफ़ी बड़ा चुंबक है, और ये काफ़ी प्रभावी है। और आपका शरीर भी इसी चुंबक का एक हिस्सा है, और ये अपने आप में एक चुंबक है। हो सकता है बहुत से लोग चुंबक की तरह काम नहीं कर रहे हैं, वो सबके साथ विपरीत ध्रुव हो सकते हैं, या फिर एक ही ध्रुव जिससे हर कोई दूर होना चाहता है। तो बाज़ार की ताकतें बहुत कुछ कहती हैं। अगर आप अपने शरीर पर चुंबक पहनते हैं तो इससे आपके
Changes in the parameters.
शारीरिक मापदंड में कुछ बदलाव आ सकता है, लेकिन इसका कोई मतलब नहीं है। अगर आप जाकर एक इलेक्ट्रिकल ट्रांसमीटर के बगल में खड़े हो जाएँ, तो आप अपने शरीर में होने वाले बदलावों को माप सकते हैं। अगर आप किसी पेड़ के पास खड़े हो जाएँ, तो आप वाकई अपने शरीर के बदलावों को माप सकते हैं। अगर आप खड़े होते हैं तो आपका शरीर एक तरह से काम करता है। अगर आप सिर्फ़ ज़मीन पर लेट जाएँ, तो यह एक अलग तरीके से काम करेगा। इसे समझते हुए हमने आपसे कहा, उत्तर और दक्षिण दिशा में न सोएँ, क्योंकि ये बदलाव आपके लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं होंगे। तो क्या मुझे चुंबक पहनना चाहिए? ज़रूरी नहीं है। उससे कुछ बदलाव हो सकते हैं। मानव शरीर के विज्ञान को इतना आसान न समझें। ओ, ब्लड प्रेशर पाँच अंक गिर गया है तो सेहत अच्छी हो रही है। मानव शरीर इस तरह काम नहीं करता। शरीर इससे कहीं ज़्यादा पेचीदा है। मैं कहूँगा कि ऐसे तांत्रिक अभ्यास हैं जिनसे हम आपको दुनिया के उस हिस्से से अच्छी तरह से तालमेल में ला सकते हैं जिसमें आप रहते हैं।
ऐसी चीज़ें ऐसी चीज़ें की जा सकती हैं, पर उसका फ़ायदा तभी होता था जब ऐसा समय था जब लोग कभी भी दस मील से ज़्यादा नहीं चलते थे, जहाँ पर भी वो रहते थे, क्योंकि लोग बस पैदल चलते थे।
Done, but that is again irrelevant. People moved uh, ten miles,
वो वाकई किसी एक स्थान से बहुत दूर नहीं जाते थे।
they never one place. So at that time, body aligned
तो उस समय शरीर स्वाभाविक रूप से धरती के साथ तालमेल में आ जाता था, एक विशेष तरीके से उस स्थान के कोऑर्डिनेट्स के आधार पर जहाँ आप होते थे।
depending upon which you…
लेकिन आज हम सब इधर उधर जा रहे हैं।
But today we're all flying around here, there,
अगर मैं आपको यहाँ वेलियंगिरी की 11 डिग्री वाली जगह के साथ तालमेल में ले आऊँ और कल सुबह आप दूसरी जगह के लिए उड़ान भरें
realign and tomorrow another place, uh, you must have the knowledge, ability to realign otherwise.
तो आप में अपने शरीर को फिर से तालमेल में लाने का ज्ञान और क्षमता होनी चाहिए, वरना शरीर कई तरह से परेशान हो जाएगा।
So, I would say if you get more involved with the big plow, big magnet that all of us are and all of us are made of,
तो मैं कहूँगा, अगर आप बड़े मैग्नेट के साथ सही से जुड़ते हैं, जिस पर हम सभी रह रहे हैं और हम सभी जिससे बने हैं तो ये आपकी कलाई पर छोटे चुंबक पहनने से
then
कहीं ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा
wrist and all you will get is iron filings in the end.
और आप पर लोहे की कीलें भी चिपक सकती हैं। तो सुबह आप ये कर सकते हैं, शांभवी करने के बाद किसी मैदान में एक छोटा गड्ढा खोदें, आपके लिए नहीं,
Morning is, after Shambhavi, in the backyard, not for… not big enough for you, just two feet and uh, just a, just above your ankle, put your feet inside, sit there thirty, forty minutes.
केवल दो फीट, और बस अपने टखने के ठीक ऊपर तक अपने पैरों को अंदर रखें और उसे ढक लें और 30-40 मिनट बैठें, बस धरती से जुड़े रहें। आपका शरीर खुद को बड़े चुंबक के साथ तालमेल में ले आएगा और आपको अपनी कलाई या अपने टखने पर चुंबक नहीं पहनने पड़ेंगे।
Your body will align itself with a larger magnet and on your wrist or your ankle. Instead of buying that magnet, you can dig a hole deep.
वो चुंबक खरीदने की बजाय आप दो फीट गहरा गड्ढा खोदकर उसमें अपने पैर रखकर उसे ढक दें। आपका सिस्टम बड़े चुंबक के साथ बहुत अच्छे से तालमेल में आ जाएगा और इससे कई चीज़ें जुड़ी हुई हैं, कई सारी चीज़ें।
Your system will align to the larger magnet and uh, there are many things uh, you ever heard of Indian yogi their neck?
आपने भारतीय योगियों को गले तक मिट्टी में दफन होने के बारे में सुना है? मैं वही सुझाव देने वाला था, पर मुझे पता है कि आप वो नहीं करेंगे, इसीलिए मैंने पैर कहा। तो बस
So, just uh,
पैरों को मिट्टी में गाड़ दें।
really works
अगर यह वाकई मददगार है तो आप गर्दन तक खुद को गाड़ सकते हैं, यह अच्छी तरह काम करता है।
otherwise people are trying simpler
वरना लोग एक सरल कॉस्मेटिक तरीका अपना रहे हैं। वो मिट्टी का स्नान या मड बाथ ले रहे हैं।
approach, mud bath.
धरती में दफनाया जाना बेहतर होगा।
But uh, the watered down version of being buried up to your neck is mud bath.
You can try any one of them.
लेकिन आपकी गर्दन तक दफन होने का आसान तरीका मिट्टी का स्नान है। आप कोई भी आजमा सकते हैं, लेकिन पैरों को गाड़ना आसान है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप देखेंगे, कम से कम सेहत के मामले में आप में से जो लोग एलर्जी से पीड़ित हैं, एलर्जी का मतलब है कि किसी तरह से आपको यह धरती पसंद नहीं है। आप में कुछ ऐसा है जो यहाँ के जीवन या इस धरती की जीवन बनाने वाली सामग्री के साथ तालमेल में नहीं है। आप थोड़े एलियन बन रहे हैं। यही एलर्जी का बुनियादी मतलब है। तो अगर आप खुद को धरती के तरीकों से जोड़ लेते हैं तो एलर्जी गायब हो जाएगी। तो पैरों से शुरुआत करें, अगर ये काम करता है तो थोड़ा गहरा जाएँ। ये काम करेगा।